रात को मेरी मम्मी पापा के कमरे से जब भी बहार आती, उनसे चला नहीं जाता और वो रोती रहती, मेरी माँ पापा के कमरे में अक्सर नहीं सोती थी, अगर किसी रात पापा के कमरे में सोती थी, तो अगली सुभै मम्मी रोते-रोते बहार निकलती, एक दिन मम्मी सोई तबी मैं मम्मी की चादर लेकर पापा के कमरे में चली गई, पापा का राज जानने के लिए वह सुनकर आपके खोश उड़ जाएंगे, मेरी आँख खुली तो मैंने मम्मी को सिसकते हुए देखा, वह मेरे बिसर के पास बैठी बुरी तरह रो रही थी, अपनी मा को ऐसे दे मम्मी का ऐसा हाल होता था, कुछ समय पहले मैंने एक बार मा से पूछा था कि आखिर वो पापा के कमरे से सुबह सुबह बाहर आकर इतना रोती क्यों है, तो मम्मी ने कोई जवाब नहीं दिया, और मुझे डाट दिया, मम्मी जब भी उनके कमरे से निकलती, मम्मी का हूलि और पुराने कपड़े एक अजीब सी मजबूरी सुना रहे होते, ये सिलसिला कुछ साल पहले से ही शुरू हुआ था, और जैसे जैसे मुझे खोश आ रहा था, मेरे लिए सब कुछ अचंबित होता जा रहा था, मेरे अंदर एक जुनून सा पैदा हो गया था, कि मेरा आखिर मेरी मा के साथ रात भर क्या करता है, इस सवाल ने मुझे बेचैन कर दिया था, मैं 15 साल की हो चुकी थी, और अब बहुत से बाते अच्छी तरह समझने लगी थी, मम्मी का रोता चहरा देखकर मुझे किसी मजबूरी की चतावनी लगती थी, लेकिन हैरत की बात ये दिलकश, मुस्कुराहट होती थी, उन्हें देखकर ऐसा लगता था, जैसे वह बिलकुल जवान हो, वो कुछ न कुछ गुन गुनाते रहते हैं, जैसे बहुत खुश हो, और मम्मी का हाल ऐसा होता था, कि मम्मी पापा के कमरे से निकलने के बाद, दुबारा उनके सामने ज बाथरूम में बंध हो जाती, मम्मी की हालत देखकर मुझे बहुत तरस आता था, मैं दस्वी क्लास में पढ़ती थी, और नाश्ता देने के बाद मैं अपने स्कूल के लिए घर से निकल जाया करती थी, लेकिन सारा वक्त मेरे दिमाग में मम्मी का ख्याल घुमता रहता, म कि मम्मी को देखकर ऐसा लगता कि किसी भी पल मम्मी को कुछ भी हो जाएगा, अक्सर मैं नाश्ता बनाते हुए मम्मी के शरीर को कब कपाते हुए भी देखती थी, मेरा दिल चाहता था कि मैं मम्मी से पूछूं कि पापा रात को उनके साथ ऐसा क्या करते हैं, जो उनका इ जाती थी, बलकि वह मेरे साथ ही सोती थी, मैं पढ़ाई पर ध्यान नहीं दे पा रही थी, और ना ही घर पर मेरा दिल लगता था, मेरा दिल चाहता था कि मैं किसी भी तरह अपनी मा को पापा के कमरे में ना जाने दूँ, लेकिन मैं किसी तरह पापा को मना नहीं कर सकती थी, पापा तो मेरे सामने मम्मी के साथ बहुत ही महबत से पेश आते थे घर के महौल ने मुझे इस कदर परिशान किया था कि मैं छेमाई इम्तिहान में बुरी तरह फेल हो गई मैंने मम्मी पापा को रिजल्ट नहीं बताया लेकिन मेरे दोस हरान थे क्योंकि मैं पढ़ाई में बहुत अच्छी थी वो बार-बार मुझे से पूछने लगी कि मेरा ध्यान कहां रहता है मैंने उसे मम्मी और पापा के बारे में बता दिया तुम्हारे पापा अंग्रेजी फिल्में तो नहीं देखते सलोनी ने अचानक से स्वाल किया मैं हक्का बक्का सी देखने लगी फिल्म का भला इस बात से क्या वास्ता था वह अलग निगा से मुझे देख रही थी और मैं ना समझ पाई उसने बात बदल दी लेकिन मेरी सुई उसी बात पर अटक गई आखिर सलोनी ने ये स्वाल क्यों पूछा था मैं घर वापस आई तो मम्मी का चचेरा भाई आर्यन अंकल बैठे हुए थे वो दोफैर को हमारे घर आते थे मम्मी की बचपन से ही उनसे बहुत दोस्ती थी मम्मी बताती थी कि वो दोनों बचपन में एक साथ रहते थे फिर आर्यन अंकल दुबरी चले गए और मम्मी की शादी पापा से हो गई मम्मी की शादी को 17 साल हो चुके थे और मैं उनकी इकलोती बेटी थी कुछ साल पहले शायद सब कुछ ठीक था या फिर मैं ही छोटी और ना समझ थी लेकिन कुछ साल से मुझे अच्छी तरह मम्मी की हालत समझ आने लगी थी मैं जान गई थी कि मेरा बाप अच्छा आदमी नहीं है वह मेरी मा की तकलीफ की वज़ा है और इसी बात ने मेरे दिल में अपने बाप के लिए दुश्मनी पैदा कर दी थी आर्यन अंकल से हमारी मम्मी की बहुत अच्छी दोस्ती थी वो साल भर पहले ही इंडिया वापस आये थे और मम्मी से मिलने के लिए अक्सर आते थे लेकिन मम्मी को उनका आना अच्छा नहीं लगता था आर्यन अंकल के जाने के बाद मम्मी अक्सर मुझे कहती थी कि अगर तुम्हारे पापा को पता चला कि आर्यन मिलने डो जाता है तो बहुत बुरा होगा मैं मा को दिलासा देती कि पापा को कैसे पता चलेगा पापा सुभे काम पर जाते हैं रात को ही घर आते हैं मुझे तो आरियन अंकल बहुत अच्य लगते थे वो हमेशा आते हैं और मम्मी का मूड अच्छा करके जाते हैं मेरे लिए भी बहुत से सामाल लेकर आते हैं पापा की आमदनी इतनी कम थी कि गुजर बसर भी मुश्किल से होता था मम्मी ना जाने कैसे पापा जैसे जालिम इंसान के साथ जिंदगी गुजार रही थी रात में मैंने अपना और मम्मी का बिस्तर लगाया और मम्मी के साथ आखे बंद करके लेट गई थोड़ी देर में पापा मेरे कमरे में आए मम्मी मेरे साथ ही सोने के लिए लेटी हुई थी पापा ने उन्हें साथ चलने को कहा तो मम्मी ने दबी दबी आवाज में इंकार किया मैंने आखे नहीं खोली थी मैं सुनना चाहती थी कि पापा मम्मी से क्या कहते हैं चलना कृतिका, मैं तुझे बिलकुल तंग नहीं करूँगा वादा, पापा की आवाज मेरे कानों में पड़ी जिसमें महुबत की मिठास थी मुझे नहीं जाना तुम्हारे साथ तुम हमेशा ऐसे ही कहते हो मम्मी ने एक बार फिर इंकार किया तुम्हें सोचना चाहिए अब हमारी बेटी जवान है वो सो स्वाल करने लगी है लेकिन तुम्हें इस बास से कोई फर्क नहीं पड़ता मम्मी ने धीमे लहजे में पापा को जवाब दिया पापा ने जबरदस्ती मम्मी को हाथ पकड़ कर उठाया और अपने साथ लेकर चले गए मुझे अजीब सी घबराहट होने लगी थी पापा मम्मी के साथ ना जाने क्या करते थे और सलोनी की अंग्रेजी फिल्म वाली बात भी मेरे दिमाग में अटक गई थी दो घंटे गुजर गए थे लेकिन मम्मी वापिस नहीं आई मैं पानी पीने के लिए कमरे से निकल कर रसोही में गई मम्मी थोड़ी देर में मेरे पीछे चली आई मैंने एक गहरी निगा मम्मी पर डाली उनके बाल बिखरे हुए थे और कमीज कंधो की जगह से फटी हुई थी इस बात ने मुझे बहुत चोकाया मम्मी को मेरी नजरो का एहसास हो गया था वो जल्दी से डुपटे को अच्छी तरह से लपेटने लगी मेरे सामने ही मम्मी ने सुभे सही कपड़े पहने थे लेकिन फिर अचानक ही मम्मी की कमीज कैसे फट गई मम्मी मुझे से पूछ रही थी कि मैं इतनी रात को क्यों जाग रही हूँ मैंने जूटा बहाना बनाया कि मैं अभी उठकर पानी पीने आई थी मम्मी मेरे साथ वापस मेरे कमरे में आ गई मैंने सोने के लिए आँखे बंद कर ली लेकिन मुझे मम्मी की सिस्कियों की आवाज सुनाई दे रही थी मेरा दिल चाह रहा था कि मैं उठकर अपनी मम्मी को तसली दूँ और दिल में आई सारे सवाल को जवान पर ले आउँ लेकिन मैं अपनी जगा खामोश बड़ी रही पापा सुभे सुभे ऐसे त्यार होकर कमरे से निकले थे जैसे कोई जवान लड़का हो पापा की आमधनी कम थी लेकिन पापा हमेशा खुश रहते मुसकुराते रहते काम पर हमेशा ऐसे त्यार होकर जाते जैसे सेथा आदमी हो मैंने उल्टी निगा अपने बाप पर डाली जिससे मुझे आज भी नफरत महसूस हो रही थी पापा के आगे नाश्टा रखकर मैं स्कूल चली गई सारा दिन स्कूल में भी मेरा दिमाग मम्मी के फटे हुए कपड़ों की तरफ था स्कूल से वापसी पर मुझे आरियन अंकल मिल गए मुझे देखते ही उन्होंने मुझे अपनी गाड़ी में बैठा लिया मैं बीना सोचे समझे उनकी गाड़ी में बैठ गई आरियन अंकल ने गोर से मेरी तरफ देखा और कहने लगे कि मुझे बताओ तुमें क्या परिशानी है तुम इतनी खोई-खोई सी क्यों रहती हो मैं इस कदर जजबाती हो चुकी थी कि मैंने आरियन अंकल को सारी बात कह दी मेरी बास सुनकर आरियन अंकल कहने लगे कि तुम्हें अंदाजा भी है कि तुम्हारा बाप अच्छा आदमी नहीं है तुम अपनी मा को अपने बाप से अजादी क्यों नहीं दिलवा देती कब तक तुम दोनों उनके जुल्मों की चक्की में पिस्टे रहोगे आरियन अंकल ने बहुत ही फिक्रमंदी से मुझे एडवाईज दी जिससे सुनकर मेरे होश उड़ गए मैं पापा को छोड़ने के बारे में सोच भी नहीं सकती थी पापा ने मेरे साथ कभी उची आवाज में बात तक नहीं की थी फिर मैं पापा को जालिम कैसे कहती मैं तो ये भी नहीं जानती थी कि बंद दरवाजे के पीछे मम्मी और पापा के बीच में क्या होता है आरियन अंकल की बात सुनकर मैं सोच के समंदर में डूब गई बहुत सोचने के बावजूद भी मुझे पापा की कोई ऐसी बात याद नहीं आई थी जिस से उन्हें जालिम करार देती लेकिन मम्मी की आँखों में आसू पापा को जालिम साबित करते थे आरियन अंकल मुझे स्कूल से लेकर घर चले आए और खुद भी अंदर आ गए मम्मी हम दोनों को देखकर खुश हो गई थी हमारे लिए फोरण खाना लगा दिया मैं बहुत जादा ठक गई थी इसलिए सोने के लिए अपने कमरे में आ गई और आरियन मम्मी के पास बैठे रहे मुझे नींद नहीं आ रही थी मैं सारा वक्त आरियन अंकल की बात को सोचती रही मम्मी को पापा के कमरे में गए तीन दिन गुजर चुके थे और पिछले तीन दिन से मम्मी मेरे साथ मेरे कमरे में सो रही थी मम्मी जब मेरे पास रहती थी बिल्कुल अच्छी और बेफिकर रहती थी पापा का रवईया तो हमेशा एक जैसा ही रहता था जिस दिन वो मम्मी को अपने कमरे में ले जाते उस दिन वो रोजाना से ज़्यादा खुश महसूस होते थे चोथे दिन पापा मम्मी को फिर अपने कमरे में ले गए थे और मैं सारी रात बेचैनी से करवटे बदलती रही थी मम्मी जब सुबह पापा के कमरे से निकली तो उन्हें ठीक तरह से चलना भी नहीं आ रहा था और वे एक पैजमीन पर घिसीट घिसीट कर बड़ी मुश्किल से चल रही थी मैंने मम्मी से पूछा कि मम्मी तुम्हारे पाऊ में क्या हुआ है तो कहने लगी छोटी-छोटी बातों पर ध्यान ना दिया करो और दिल लगा कर पढ़ाई करो अगर तुम्हारा दसवी का रिजल्ट अच्छा नहीं आया तो तुम्हारे पापा उसका जिम्मेदार भी मुझे ही समझेंगे मम्मी की आँखों से टिप टिप आंसू गिरने लगे और पापा के लिए नाश्ता बनाने चली गई उसके बाद दोबारा किचन से बाहर ना आई मैं मम्मी से नाश्ता लेने के बाद पापा के पास गई उन्हें नाश्ता दिया तो पापा मुझे से मेरी पढ़ाई के बारे में पूछने लगे पापा के लहजे में इतना शहद था कि मैं पापा की इस दोगले बरताव पर हैरान रह गई थी पापा किसी तरह भी सक्त जालिम नजर नहीं आते थे बलकि मुम्मी की हालत चीक चीक कर पापा के जुर्म की दास्ता सुनाती थी मैं पापा को नाश्टा देने गई तो पापा मुझसे मेरी पढ़ाई के बारे में पूछने लगे मैंने पापा से कहा कि मुझे मम्मी के बगार नीद नहीं आती और वो मम्मी को रात को अपने कमरे में ना बुलाया करे मेरी बात सुनकर पापा मुस्कुराने लगे, कहने लगे मैं तो कभी कभी तुम्हारी मा को अपने पास बुलाता हूँ मेरा भी तुम्हारी मा पर हक है और मैं उससे बहुत महबत करता हूँ पापा की बात सुनकर मेरा खून खोल उड़ा था क्योंकि उनकी महबत के नजारे मैं आए दिन देखा करती थी लेकिन पापा से कुछ बोलने के बारे में मैं सोच भी नहीं सकती थी इसलिए खामोशी से स्कूल के लिए चली गई स्कूल में टीचर पढ़ाते हुए हमें समझा रही थी कि कभी भी पूरा सच जाने बगार कोई फैसला नहीं करना चाहिए आधा सच हमेशा बहुत खतरनाक होता है जो इनसान को बरबाद करके रख देता है टीचर की बात ने मेरे दिमाग की एक और खिड़की खोल दी थी मैंने सोच लिया कि पापा का पूरा सच जान कर रहूंगी और फिर अपनी मा को पापा से आजादी दिलवा दूँगी आर्यन अंकल ने मुझसे वादा किया था कि वह हर वक्त मेरी मदद करने को त्यार रहेंगे मेरी मा बिलकुल मेरे जैसी थी मैं उम्र में पंद्रा साल की थी लेकिन नाक नक्ष से मैं बिलकुल अपनी मा की तरह थी अगली रात मैंने खुद ही अपनी मा को नींड की दवा दे कर सुला दिया और खुद अपनी मा की चादर ओड़कर पापा के कमरे में चली गई पापा के कमरे में एक छोटा सा बल्क जल रहा था पापा अंधेरी की वज़े से मुझे मम्मी समझ बैठे थे मेरी खुश नसीबी है कि किर्थी का आज खुद चल कर मेरे कमरे में आई हो पापा बहुत ही खुशी से कहते हुए मेरे करीब आए मेरा हाथ पकड़ कर अपने बराबर में बठा लिया पापा के बराबरी में बैठे मेरा शरीर काप रहा था मैं नहीं जानती थी कि उससे आगे मेरे साथ क्या होने वाला है लेकिन आज मैं पूरा सच जानना चाहती थी पापा बहुत महबत से कहने लगे किर्तिका बेटी जवान हो रही है ये कह कर तुम मुझसे इस कदर दूर हो गई हो कि मुझे जबरदस्ती तुझे अपने कमरे में बुलाना पड़ता है मेरा भी तो तुझपर कुछ हक है मैं मानता हूँ कि हमारी बेटी जवान हो रही है लेकिन वो इतनी छोटी भी नहीं है कि उसे ये समझ ना हो कि माबाप एक कमरे में एक साथ रहते हैं तु सारा दिन काम करके ठक जाती है चल अब स्कून से मेरे साथ सोजा मैं तुझे अपने करीब देख कर खुश हो जाता हूँ पापा को अंधेरी की वज़े से मेरा चहरा नजर नहीं आ रहा था और पापा ने खुद ही मुझे अपने तक्ये पर लेटा दिया वे बहुत धीरे धीरे मेरे कान के करीब होकर बाते करने लगे वे कह रहे थे कि अपनी आमदिनी का कुछ हिस्सा उन्होंने जमा कर लिया है जिससे वह मेरी शादी करेंगे उसके बाद जो कुछ पापा ने कहा वो सुनकर मेरे खोश उड़ गए वे कह रहे थे मैं जानता हूँ कि आर्यन ने एक बार फिर हमारे घर का रास्ता देख लिया है लेकिन किर्तिका मैं तुझे बता दूँ कि वो इंसान ठीक नहीं है और ना ही उसकी नियत अच्छी है पहले भी एक बार वो तुझे बरबाद करने की कोशिश कर चुका है और अब तो हमारे घर जवान बेटी भी है इसलिए तो एहतियात का दामन थाम के रखना पापा को अभी तक मालूम नहीं था कि मैं मम्मी नहीं बलकि उनकी बेटी हूँ पापा बहुत आहिस्ता से मेरे बालों में हाथ फिर रहे थे और कुछ ही देर में पापा को नींद लग गई काफी देर तक मैं पापा के पास लेटी थी लेकिन पापा तो बहुत गहरी नींद सो चुके थे मैं खामोशी से उठकर कमरे से बाहर निकल आई पापा ने कुछ भी ऐसा नहीं किया जिससे मुझे कुछ भी समझाता इसलिए आर्यन अंकल और मम्मी को लेकर मेरे दिल में बहुत से सवाल पैदा हो चुके थे अगली सुबे पापा रोजाना की तरह थे और उनका चहरा ऐसे था जैसे मम्मी के साथ रात गुजारने के बाद हुआ करता था मैं खामोशी से पापा का जायजा ले रही थी लेकिन मुझे पापा के रवईये में कोई बदलाव नजर नहीं आ रहा था स्कूल से वापस लोटी तो घर के बाहर ही आर्यन अंकल की गाड़ी खड़ी हुई थी मैं हमेशा दूर से नमस्ते कर घर आती थी लेकिन आज मैं चोरो की तरह दबे पाउँ घर में घुस गई मम्मी और आर्यन अंकल मेरे कमरे में एक साथ मैठे बाते कर रहे थे उन्हें मेरी मुझूदगी का एहसास नहीं था जो कुछ मैंने अपने कानों से सुना वह सुनकर मेरे खोश उड़ गए मैं सोच भी नहीं सकती थी कि वो सच जिसे जानने के लिए मैं बेताब थी वो इसकदर भ्यानक है मम्मी आर्यन अंकल से हस कर कह रही थी कि मैंने अपनी गुड़िया के दिल में उसके पापा के खिलाफ पूरी तरह नफरत का बीज बोया है और अब वो दिन दूर नहीं जब मेरी बेटी अपने बाप की खिलाफ खड़ी हो जाएगी वो बुड़ा जवर्दस्ती मुझे अपने साथ इस रिष्टे में बांध कर रखे हुए है लेकिन अब मैं आज़ादी चाहती हूँ वह مुझे कमरे में ले कर जाता है और मुझे से बात करते करते ही सो जाता है लेकिन जैसे ही मैं बहा निकलती हूँ तो अपना हूलिया खुद ही खराब कर लेती हूँ मैंने गुडिया के दिल में ये बात अच्छी तरह बिठा दी है कि उसका बाप मुझ पर जुल्म करता है एक दिन तो मैंने खुद ही अपनी कमीज तक फार्ट डाली मैं चाहती हूँ कि जब मैं उस बुड़े से आजादी की बात करूँ तो मेरी बेटी मेरी ढाल बन जाए और मुझे अपनी गुडिया को छोड़ कर उसके घर से ना निकलना पड़े गुडिया तो दुनिया को मेरी बेगुनाही और अपने बाप के जुल्म की दास्ता सुना देगी और मैं गुडिया को लेकर तुम्हारी जिंदगी में शामिल हो जाऊंगी आर्यन अंकल हसते हुए कहने लगे कि हाँ मैंने गुडिया से भी कह दिया है कि उसे जब भी मेरी मदद की जूर्थ होगी मैं चलाऊंगा ममी आर्यन अंकल से कहने लगी कि पहले की तरह तुम मेरे साथ बेवफाई ना करना एक बार पहले भी तुम मुझे बीच रास्ते में छोड़कर चले गए थे उस वक्त मेरे पती ने मुझे माफ करके अपनाया था आर्यन अंकल मेरी मा के हाथ पकड़ कर कहने लगे कि मैंने बहुत मजबूरी में तुम्हारा हाथ छोड़ा था क्योंकि मेरे घर वाले इस बात के बिलकुल खिलाफ थे कि मैं एक शादी शुदा औरस से रिष्टा रखूं लेकिन अम मुझे रोकने वाला कोई नहीं है मैं पूरे दिल से तुम्हें और तुम्हारी बेटी को अपनाऊंगा बस गुडिया को किसी भी तरह ये सच पता ना चले कि उसका बाप जालिम नहीं बल्कि हम उसे जालिम साबित करना चाहते हैं गुडिया ही है जो हम दोनों को एक करवा सकती है मम्मी और आर्यन अंकल को यकीन हो गया कि सब कुछ वैसा ही होगा जैसे उन दोनों ने सोच रखा है वो दोनों हस्ते हस्ते ठक चुके थे और मेरे कदमों तले जमीन निकल गई थी मेरी मा सिर्फ मुझे ही नहीं बल्कि मेरे पापा को भी पूरी तरह धोका दे रही थी और वह मेरे पापा के घर में बैठ कर एक दूसरे आदमी के साथ मिलती थी और नए रिष्टे की बातें कर रही थी मुझे पापा की बात याद आ गई कि आरियन ने पहले भी हमारा घर उजाडने की कोशिश की थी मैं बहुत कुछ जाज गई थी इसलिए कमरे के अंदर दाखिल हो गई मुझे देखकर मम्मी और आरियन अंकल चोंक उठे लेकिन थोड़ी देर में उन्होंने अपने आप पर काबू पा लिया आरियन अंकल ने मेरी तरफ चोकलेट बढ़ाई मैंने चोकलेट पकरने के बज़ाए मम्मी की शकल देखी और सकत लहजे में मम्मी से पूछा कि आपको मुझे बताना पड़ेगा कि आखिर आपको पापा से क्या मसला है मम्मी जान चुकी थी कि उनके जूट का पूल खुल चुका है इसलिए बीना जिच के मम्मी ने मुझे सारा सच बता दिया मम्मी शादी से पहले अंकल से प्यार करती थी लेकिन आर्यन अंकल उनसे शादी करने के बजाए दुवई जाकर नोकरी करने लगे और मम्मी के महबत को छोड़कर अपना करियर चुन लिया बच्पन की महबत ने अपना रंग कच्चा ना होने दिया और मम्मी के दिल में आर्यन अंकल की महबत का रंग बसा रहा कि आर्यन अंकल हैंडसम थे मम्मी के लिए पापा का रिष्टा घर वालों की मरजी से था और मम्मी ने अपने घर वालों की जबरदस्ती पर पापा से शादी तो कर ली लेकिन वो कभी पापा को दिल से अपना नहीं पाई थी जबरदस्ती का ये रिष्टा मम्मी के लिए किस इसी बोज़् की तरह था लेकिन मम्मी इस रिश्टे को किसी तरह चला रही थी कि तबी शादी के एक साल बाद ही मैं मा की गोद में आ गई थी मम्मी की शादी के आठ साल बाद आर्यान अंकल दुबई से कुछ दिन के लिए वापस आएं तो उनके दिल में मम्मी को देखकर एक बार फिर से जजबात जाग उठे, मम्मी भी बच्पन की महबत और अपने जजबात के हाथों मजबूर होकर आरियन अंकल से चुपके चुपके मुलाकाते करने लेगी, लेकिन कुछ ही दिनों में ये बात मा की बड़ी मम्मी को पता चल गई, और उन्होंने सारे खांदान में मेरी मा की इजद को उचालना शुरू कर दिया, पापा मा से सची महबत करते थे, इसलिए उन्होंने मम्मी को बदनामी से बचा लिया, और सारी बातों को जूटा साबि की और उन्हें जवरदस्ती वापिस भेज दिया, महबत का जोश जंग की तरह बैठ गया था, उसे एक साल पहले आरियन अंकल ने दुबारा जिंदा कर दिया, अंकल हमेशा के लिए इंडिया आ गए थे, और एक बार फिर वो मम्मी के पीछे दिवाने हो गए थे, मम्मी को लेकिन दिक्कत यह थी कि पापा मुझसे भी बहुत प्यार करते थे, और मम्मी भी मेरे बगार नहीं रह सकती थी, इसलिए मम्मी ने जान भूज कर ये सारा खेल रचाया, और मेरी नजरों में पापा को गलत साबित कर दिया, मम्मी हमदर्दी बटोर कर मुझे अपने साथ ले जाना चाहती थी, इसलिए मेरे सामने पापा को जालिन साबित किया, और खुद मुलाजिम बन कर रहने लगी, मैं इतने साल से ये सोच रही थी, कि पापा तो कभी उची आवाज में हमसे बात तक नहीं करते, फिर वो बंद कमरे में मापर जुर्म कैसे कर सकते हैं, मैंन आरियन अंकल जो पहले ही मम्मी को दो बार छोड़ चुके थे, मम्मी उनसे ना जाने कैसी तीसरी बार उम्मीद लगा कर बैठी थी, मुझे आरियन अंकल की आँखों में आज पहली बार अपने लिए सिर्फ और सिर्फ खुआश दिखाई दी थी, और मैं जान गई थी कि उस खुआश को पूरा करने के बाद मम्मी उनके किसी काम की नहीं, मम्मी ने मुझे आगे के सुहाने सपने दिखा कर इस बात के लिए मजबूर किया कि मैं उनके साथ चल पड़ूं और पापा को छोड़ दूं, लेकिन मेरे लिए मेरे पापा को छोड़ना इतना आसान नह देखा था और कानों से सुना था, लेकिन मम्मी उनकल के साथ जाने के लिए राजी थी, लेकिन जब आर्यन उनकल ने देखा कि मैं किसी तरह उनके काबू में नहीं आऊंगी और ना ही मम्मी के साथ चलूंगी, तो एक बार फिर मम्मी से अपनी रहा जुदा करके मम्मी को छोड़ गए थे, मम्मी को पता चला था कि आर्यन उनकल मम्मी के लिए नहीं बलकि मेरे लिए हमारे घर के चकर काट रहे थे, वो बहुत ही चलाक और मकार इनसान थे, उन्होंने मेरी मा की महबत को पूरी तरह अपने फाइदे के लिए इस्सेमाल करने का सोचा था, मम्मी क अब एहसास हुआ कि जजबात की धारा में बहकर वो कितना बड़ा नुकसान करने जा रही थी, अगर मम्मी और मैं उनके साथ चले जाते, तो वो मेरी इज़द को एक बार फिर वैसे ही उचालते, जैसे बड़ी मम्मी ने मम्मी की इज़द की धजियां बिखेरने की कोशि की थी, ना जाने कौन सा अच्छा काम हम दोनों मा बेटी के काम आ गया था कि हम अंकल के चुंगल से निकल गए थे, रात को पापा घर लोटे तो मम्मी ने खुद ही पापा के लिए खाना मंगवाया और अपना बिस्तर भी पापा के कमरे में लगा दिया, पापा की खुश कालों में पहली बार मम्मी को अपनी गलतियों का एहसास हुआ था और उन्होंने पापा को दिल से अपनाया था, अगली सुबे पापा और मम्मी हस्ते मुस्कुराते कमरे से बाहर निकले थे और मेरे दिल को एक ठंड़क का एहसास हुआ था, कभी कभी हम प्यार के नाम पर ऐसा धोका खाते हैं कि किसी को मुँ दिखाने के लायक नहीं रहते असल महबत तो विवा के बाद ही होती है जिसमें इनसान एक दूसरे का ढाल बन कर एक दूसरे के एब ढख लेता है तो इस कहानी के बारे में आपकी क्या राय है कोमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तों आपको हमारी ये मज़ेदार कहानी रात को मेरी मम्मी पापा के कमरे से जब भी कैसी लगी आप हमें कोमेंट बोक्स में जरूर बताएं यदि आपके पास भी ऐसी कोई प्यारी सी कहानी है या फिर ऐसी कोई और कहानी जिससे कुछ शिक्षा मिले तो आप हमारे साथ उसको जुरूर शेयर करें दोस्तों यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर जुरूर करें और ऐसी ही दिल को चू लेने वाली प्रेणा दाय कहानिया सुनने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और यदि आप हमें फेस्बुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेस्बुक पेज को लाइक और फॉलूर जुरूर करें तो दोस्तों फिर मिलते हैं ऐसी ही जबरदस कहानी ये टिप्स के साथ नई वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद आप सभी अपना ख्याल रखना आपका दिन शुब वा मंगल में हो